जोहार सलाम नमस्कार। Live Indian guard से मैं मल्लिका और आज live Indian guard की टीम मौजूद है विनोद बिहारी महतो कोयलांचल विश्वविद्यालय में। वैसे live Indian guard आपको विनोद बिहारी महतो से जुड़े सारे अपडेट देता है, तो अगर अब तक नहीं जुड़ पाए हैं तो हमसे जुड़ सकते हैं। आपको लग रहा होगा कि आज रिपोर्टिंग के लिए मैं यहाँ नीचे क्यों बैठ गई हूँ, तो ये नज़ारा है विश्वविद्यालय का। एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्शन के साइड में आप देख रहे हैं जितने भी कर्मचारी हैं वो सारे धरना पर बैठे हुए हैं। जानती हूँ क्या कारण है, क्योंकि काफ़ी समय हो गया, लगभग साढ़े तीन बज रहे हैं और ये सुबह से धरना पे बैठे हुए हैं। मुख्य कारण क्या है और निवारण की क्या संभावना है, उस पर भी जानकारी लेती हूँ। सर, आपका क्या नाम हुआ?
संजय कुमार।
यहाँ पे काम करते हैं लगभग कितने सालों से?
हाँ, काम करते हैं। पाँच साल के आसपास।
पाँच साल से।
हाँ।
क्या हुआ सर जो आज यहाँ बैठने को मजबूर हैं?
बैठने के लिए मजबूर इसलिए हूँ कि देखिए पेट का सवाल है।
हम्म।
पेट के लिए आदमी कहीं भी अपना कुछ भी कर सकता है। उस तरह के उदाहरण जैसे कि हम लोग का चार पाँच महीना से पेमेंट नहीं हो रहा है। उसके बाद बहुत तरह का ऐसा कारण है। जब बात करने जा रहे बोल एजेंसी बात एजेंसी से बात कीजिए, तो हम लोग एजेंसी से क्या बात करेंगे? एजेंसी बोल रहा है कि हम लोग के पास ऐसा कोई मुद्दा नहीं है। एजेंसी बोल रहा है कि आप वहाँ से बात कीजिए, अब यहाँ बोल रहा है।
आप लोग सारे क्राउन के कर्मी हैं?
हाँ, सारे क्राउन के कंपनी कर्मी है।
कर्मी हैं। कितने लोग आज बैठे हैं?
हम लोग सैंतीस है टोटल मिला के।
सैंतीस लोग हैं।
हाँ।
क्या वही जिन लोगों की छटनी हुई थी आप लोग रेगुलर वाले हैं?
नहीं, हम लोग रेगुलर वाले सैंतीस में हैं।
चार महीने से नहीं मिली है तनख्वाह?
तनख्वाह नहीं मिले, एडवांस एडवांस में मिल रहा है।
पहले एडवांस में मिल रहा है।
हाँ।
पहले भी कभी ऐसा हुआ था?
नहीं, पहले ऐसा कभी नहीं हुआ, ये पहला है ऐसा।
क्या कारण लग रहा है?
अब कारण ही तो वही सब बताएंगे जो बैठे हुए हैं कुर्सी पर, हम लोग क्या बताएंगे।
सुबह से वीसी सर से मुलाकात हुई?
मुलाकात हुए, कोई आश्वासन नहीं मिला है, कोई आश्वासन नहीं मिला, कोई कारण नहीं बताया गया है।
कोई आश्वासन नहीं मिला है, कुछ कारण भी नहीं बताया गया। एक चीज़ बताइएगा, उस साइड एकेडमी के साइड लोग कह रहे हैं कि स्मार्ट बोर्ड नहीं चल रहा है, बिजली नहीं है, चारों तरफ अंधेरा है, क्या आप लोग उसके लिए जिम्मेदार हैं?
उसके लिए तो हम लोग जिम्मेदार हैं, वो तो बिजली डिपार्ट जो है वो बताएंगे, हम लोग क्या बताएंगे। हम लोग नहीं, हम लोग से उसे कोई लेना देना, बिजली डिपार्ट से हम लोग क्या मतलब है।
आप लोगों ने उसे नहीं कट किया है। आप लोग जितने लोग हैं वो किस किस विभाग में, क्या किसी विभाग में भी बैठते हैं या क्या क्या काम है आप लोगों का?
हम लोग बहुत सारे ऐसे है, कंप्यूटर ऑपरेटर है, ड्राइवर है, पियोन है, गार्ड है, सब वही सब है।
सब लोग हैं।
हाँ हाँ, सब लोग हैं।
क्या लग रहा है सर, सुबह कितने बजे आज पहुंचे थे?
दस बजे
और दस बजे से लगातार बैठे हुए हैं, कुछ खाए पिए हैं?
लगातार बैठे हुए हैं। अभी तो फिलहाल ऐसा कुछ मुद्दा है नहीं, कुछ बहुत जन टिफिन भी नहीं लाए थे, सैंतीस में दस लाए थे टिफिन, वही मिलजुल के सब खाए हैं, कोई टिफिनों नहीं लाया था अपना।
तो मतलब चार महीने से आप लोग इंतजार कर रहे थे कि रेगुलर हो जाएगा उसके बाद।
इंतजार कर रहे हैं, रेगुलर हो जाए। हाँ।
आप देख रहे हैं ये नज़ारा है विश्वविद्यालय का, लेकिन काफ़ी चिंता का विषय है क्योंकि सभी चिंतित हैं। ये वही स्टाफ है, इसमें से इसमें से कई स्टाफ ऐसे हैं जिन्हें आप पहचानते होंगे, रोजाना दिखते हैं। कुछ इधर साइड में भी एडमिनिस्ट्रेटिव के पार्ट जी हैं और भी कुछ स्टाफ है जो लगातार बैठते हैं, लेकिन आज सभी के चेहरे उतरे हुए हैं और आसार लग रहा है, आसरा जो है विश्वविद्यालय प्रबंधन से है कि कुछ हो जाए। चलिए कुछ लोग और भी हैं, उनसे भी जुड़ती हूँ। मैम, आपका क्या नाम हुआ?
जी रागिनी।
क्या है मैम मामला? आपका भी चार महीने का ही तनख्वाह?
जी मेरा भी वही सेम कंडीशन है।
कभी ऐसा हुआ था पहले?
कभी नहीं ऐसा हुआ था।
अच्छा, जो आप लोग जिस एजेंसी के अंदर आते हैं उसमें से कोई आपसे मिलने के लिए आया या कुछ वैसा आप लोगों को आश्वासन मिला हो?
जी अभी तो ऐसा नहीं आया था। हम लोग बार बार आके बोल रहे हो ऐसा।
तो यहाँ पर जितने हैं बस आप ही एक महिला है, लड़की एक और महिला है, तो आप भी सुबह से बैठी हुई हैं और कुछ टिफिन लेकर के आई थी, कुछ खाई हैं?
नहीं और एक महिला है। जी। जी। कुछ हल्का फुल्का लेके आए खाए।
आप देख सकते हैं इनकी आंखें जो है वो भी नम हो रही है, लेकिन बहुत हिम्मत करके आज जो स्टाफ है वो बैठे हैं। मैं कुछ और लोगों से भी जानूंगी, तब तक आप जुड़े रहें live Indian guard के साथ। इसे नाराजगी कहेंगे या लाचारी कहेंगे, रोजाना हंसते खेलते खिलखिलाते चेहरों के साथ ये कर्मी विश्वविद्यालय पहुंचते हैं, क्योंकि इस विश्वविद्यालय से सिर्फ इनका ही नहीं, इनके घर का भी जितने सदस्य हैं उनका भी पेट पलता है। और आज चिंता की स्थिति है प्रबंधन के सामने भी कि किस तरह अपने कर्मियों में वापस उत्साह भरे और जो चार महीने का बकाया तनख्वाह है वो इनके पास वापस जाए। एक और शख्स है मेरे साथ, मैं उनसे जानती हूँ। सर, क्या नाम हुआ?
गौतम।
सर, सुबह से बैठे हुए हैं, क्या उम्मीदें लग रही हैं?
जी। कोई भी उम्मीद नहीं है कि प्रशासन गोल गोल बातें कर रही है। पहले तो बोले कि सिंडिकेट में पास करा के तो आप लोगों का पेमेंट करा दिया जाएगा, लेकिन इसके बाद सिंडिकेट में पास होने के बावजूद अब प्रशासन पेमेंट करने के लिए राज़ी नहीं है।
जी, आप लोगों का मामला सिंडिकेट तक गया था और उसमें पास भी है,
जी, सिंडिकेट में पास भी है, उसके बाद भी प्रशासन देने के लिए राज़ी नहीं है।
क्या क्या वजह हो सकती है सर?
कुछ नहीं।
कुछ नहीं है।
जब पास है सिंडिकेट के थ्रू, उसमें गवर्नर हाउस के प्रतिनिधि भी आते हैं, उन्हें भी पास कर दिया, उसके बाद क्या पार फिर यहाँ पे प्रशासन का मानसिकता ही है कि नहीं देना है। वो बोलते हैं कि ये मजदूर है, मजदूर को इतना पैसा नहीं मिलना चाहिए, और कुछ नहीं है वजह।
एक चीज़ मुझे बताइएगा, एजेंसी जो क्राउन के जितने लोग हैं, कोई आप लोगों से मिलने आए सुबह से कुछ भी?
क्राउन भी मिल रहे हैं, उन्होंने चार महीने का बिल भी दिया है, लेकिन यहाँ प्रशासन के द्वारा पेमेंट नहीं उनको किया जा रहा है, तो एजेंसी कहाँ से पेमेंट करेगा?
जी, एजेंसी को जो पेमेंट होता है वो यहाँ से प्रबंधन से दिया जाता है।
जी जी।
एक चीज़ मुझे और बताइएगा, आपको क्या लग रहा है ये कितने दिनों में इस मामले पे कुछ नतीजा आने वाला है?
अगर प्रशासन चाह ले तो एक एक मिनट में हो जाएगा, नहीं चाहेगा तो अगला छः महीना तक भी नहीं होगा।
तो मतलब यहाँ बैठे रहने का ही मन बना लिए हैं आप लोग?
जी, जब प्रशासन ही नहीं चाह रहे मुद्दा सुलभ हो तो हम लोग क्या कर सकते हैं?
कुछ शिक्षकों का भी शायद आप लोगों को समर्थन मिला था, सुबह में वो बैठे हुए थे।
जी जी, कुछ टीचर लोग आए थे,
कौन कौन थे सर?
नाम तो हम एसोसिएशन वाले सर थे।
धर्मेंद्र। अच्छा, शिक्षक संघ वालों का पूरा साथ है, साथ है।
जी, पीजी एसोसिएशन जी।
आप देख रहे हैं ये विश्वविद्यालय का नज़ारा है। लोग जो हैं किस तरह से लग रहा है उनके सामने एकदम बहुत गहरा अंधेरा आ गया है, लेकिन ये बहुत चिंता की विषय है। थोड़ी देर के बाद कुछ और लोगों से भी बात करते हैं और जानते हैं क्या कारण है जिस कारण आज धरना पर एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्शन के साइड में कर्मचारी जो है बैठे हुए हैं।